बच्चे मन के सच्चे बच्चे मन के सच्चे बाल दिवस यानी बच्चो का दिन जी हाँ आज देश भर में बाल दिवस मनाय जा रहा है बाल दिवस हम क्यों मनाते हैं ये तो आप जानते ही होंगे लेकिन आजकल कि माएं बच्चों को नहीं बाप को जनम दे रही है ये शायद आप में से कुछ ही जानते होंगे हम ऐसा क्यों कह रहे हैं आप यही सोच रहे होंगे तो दोस्तों जब हमने इंटरनेट खंगाला तो पता चला कि हां भाई वाकई आजकल माबाप को जनम दे रहे हैं चोटी से उमर में ही ये बच्चे मुबाइल तो ऐसे चलाते ही मानू मा के पेट से ही मुबाइल चलाना सीख कर आए होंगे बड़े-बड़े लोगों से तो क्या ही मुबाइल चलता होगा जो ये बच्चे फराटे से मोबाइल कस्तमाल करते हैं मोबाइल के वो फीचर जो बड़े-बड़े नहीं जानते वो बच्चों के लिए आम हो चले हैं मानो मोबाइल चलाना बच्चे मा के पेट से ही सीख कर आ रहे होंगे अब इस तस्वीर को देखी बच्चा मा के गर्ब से ही बहराने वाला है डॉक्टर उसका वेट कर रहे हैं वहीं बच्चा आने से पहले फोन में स्टेटस लिखने को बोल रहा है ये है तो केवल ट्रॉल होने वाली एक साधरन पिक्चर लेकिन इस मजाक से पर ये तस्वीर हमें एक संदेश भी दे रही है कि आ गया है वो दौर जहां बच्चे जनम लेते ही तकनीक से जूट जाते हैं इस स्मार्टफोन तो उनकी जीवन में एक काल्पनिक फैमिली मेंबर का रोल निभारा है जैसे बच्चे के लिए परिवार में पापा होते हैं, मम्मी होती हैं, बड़ा भाई बहन होते हैं वैसे ही मम्मी पापा का स्मार्टफोन भी होता है और कुछ बच्चों को तो बच्पन में ही माबाब फोन दिलवा देते हैं वह इस बास से हमें खुश होने की जरूरत नहीं है तकनीक हमारी परगती के लिए जरूरी है लेकिन इसके साथ साथ हमें बच्चों को वास्तविक दुनिया से भी रूबरू कराना चाहिए और ये हम तब ही कर सकते हैं जब हम बच्चों की और खुद की भी स्मार्ट फोन यूज़ करने की सीमाताय करें तो आईए हम सब इस बाल दिवस अपने बच्चों को एक अनमोल तौफा देते हैं तोफा देते हैं कि हम अपने बच्चों को भविशे में आलसी नहीं बनाएंगे, हम उनको मुबाइल में गेम खेलने की पर्मिशन केवल एक घंटे के लिए ही देंगे, हम उने बाहर जुला जुलाने, सरकस, जादू कशो दिखाने, एजुकेशनल टूर पर ले जाय करेंगे और ऐसे ही हर संभव संभात कराने का परियास करेंगे नेशन वन के लिए अर्पिदभाट्या की रिपोर्ट